आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Question is draw a circle of radius 3 cm. Take a point P on the circle. At point P construct a tangent to a circle. सबसे पहला काम हम स्टेप्स सीखेंगे, इसको कैसे हम ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। मेंशन कर देते हैं यहाँ पे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में अगर हम देखें तो हमारा फर्स्ट स्टेप होगा, ड्रॉ करेंगे एक circle with radius 3 centimetre, centre कोई पॉइंट ओ ले लेते हैं। तो draw a circle of radius 3 centimetre, ठीक है, और जिसका सेंटर हो जाएगा, मेंशन कर देते हैं with centre point is O. हम एक सर्कल बना लेते हैं, ये हमने सर्कल बना लिया और इसका सेंटर पॉइंट हम इसको ले लेते हैं, ये ओ पॉइंट ले लिया, ठीक है, रेडियस है 3 सेंटीमीटर। नाउ सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, according to the question take a point P. तो take a point P on the circumference of the circle और उसको ज्वाइंट कर लेंगे ओ से, तो हमारी लाइन बन जाएगी O P and join O P, ठीक है। तो हम एक पी पॉइंट ले लेते हैं, तो उससे बेटर है कि हम पहले लाइन ही ड्रॉ कर लेते हैं। ये एक पी पॉइंट फिर यहाँ पे मेंशन कर देते हैं, ये पी पॉइंट हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप, थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। तो लिख लेते हैं पी पॉइंट से make a perpendicular line at point P, at point P, ठीक है। अब कैसे ड्रॉ किया जाएगा perpendicular, we don't use D, we will use compass and ruler. तो हम क्या करेंगे, पी को सेंटर लेंगे, कोई भी रेडियस लेके कोई भी एक आर्क लगाएँगे यहाँ पे, ठीक है। अब जो डिस्टेंस आपने ये ली है वही डिस्टेंस कंपास में लेके हम पहले तो हम ये आर्क कंप्लीट करेंगे ऐसे करके, एक कोई भी डिस्टेंस लेके हमने आर्क लगा ली, उसी डिस्टेंस को लेके अब हम पी को सेंटर ले चुके, अब हम इस पॉइंट को सेंटर लेंगे, एक कट लगाएँगे तो वो 60 डिग्री का एंगल बनाएगा, पहला कट यहाँ आ जाएगा, दूसरा कट लगाएँगे यहाँ, तो देखिए 60 60 60, ठीक है। अब हमें तो बनाना है 90 डिग्री, तो 60 ये वाला पॉइंट और 120 ये वाला पॉइंट, ये दोनों एंगल के बाइसेक्ट कर देंगे तो हमारा 90 डिग्री का एंगल बन जाता है। इस पॉइंट पे रखेंगे कट लगाएँगे, इस पॉइंट पे रखेंगे कट लगाएँगे, क्योंकि हम तो यहाँ पे मैनुअली बना रहे हैं, so I am making it directly. Like अगर हम बाइसेक्ट करते हैं 60 को और 120 को, तो मान लेते हैं यहाँ पे एक ऐसे कट आएगा, एक पहले यहाँ रख के कट लगाया फिर यहाँ, तो जो ये आया ये 90 डिग्री फॉर्मेशन करेगा, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम देखें तो ये जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ये सर्कल को पी पॉइंट से टच करते हुए जा रहा है। तो हमारा लास्ट स्टेप क्या हो जाएगा, जो हमने लाइन ड्रॉ करी है, लाइन।
would be line would be the tangent of the circle with centre O, ठीक है, टेंजेंट ऑफ सर्कल। तो हम कह सकते हैं कि लाइन परपेंडिकुलर है और टेंजेंट है। यही हमसे कहा गया था क्वेश्चन में बताने के लिए कि टेंजेंट ड्रॉ करनी थी इस पॉइंट P से। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।